लॉयंस क्लब दिल्ली वेज द्वारा Jaipur में उद्यमी उत्कृष्टता सम्मान समारोह का आयोजन टोंक रोड स्थित होटल रॉयल ऑर्चिड में किया गया। समारोह के मुख्य अतिथि के तौर पर राज्यपाल कलराज मिश्र ने शिरकत की और क्लब के कामों को सराहा। इस अवसर पर India heritage runway Jaipur fashion show का आयोजन भी किया गया, जिसमें first India channel head Jagdeesh Chandra ने विशेष आमंत्रित अतिथि के रूप में शिरकत की। इस दरमियान लॉयंस क्लब दिल्ली वेज के चार्टर अध्यक्ष लॉयन गौरव गुप्ता, क्लब के अध्यक्ष और बीकानेर वाला ग्रुप के निदेशक नवरत्न अग्रवाल ने साफा पहनाकर और स्मृति चिन्ह भेंट कर उनका स्वागत किया। कार्यक्रम में कई देशों के राजदूतों और परिजनों ने भी हिस्सा लिया। शो में इक्वाडोर के राजदूत हेक्टर कुएवा जैकोम की पत्नी ने भी वॉक की और राजदूत पति के साथ डांस किया। शो की फैशन पार्टनर स्टारबज इवेंट्स की सीमा गब्बर भी मौजूद रही।
Lions club Delhi veg ने यह कार्यक्रम आयोजित किया है। ये एंटरप्रेन्योर एक्सीलेंस अवार्ड तीसरे, तीसरा अवार्ड है। पहले दो अवार्ड दिल्ली में किए थे हमने सन दो हज़ार उन्नीस में ताज होटल में, दो हज़ार बीस में लैम मेरिडियन में, और इस बार हमने सोचा जयपुर नगरी में करा जाए, जिसका हमें बहुत अच्छा रिस्पांस मिला है। और माननीय अपने गवर्नर साहब कलराज मिश्रा जी ने इसका उद्घाटन किया और अपना आ, सभी को सम्मानित किया।
जो ये एंटरप्रेन्योर एक्सीलेंट अवार्ड हुआ है, उससे राजस्थान की जो एंटरप्रेन्योरशिप है उसको एक बहुत अच्छा मंच मिला है। माननीय राज्यपाल महोदय ने भी एक संदेश दिया कि जहाँ न पहुँचे बनवाड़ी वहाँ पहुँचे मारवाड़ी, कि दुनिया का ऐसा कोई भाग नहीं है, कोई देश ऐसा नहीं है जिसमें राजस्थान का उद्योगपति या एंटरप्रेन्योर नहीं हो।
तो मुझे लगता है कि राजस्थान में ये प्रोग्राम हो रहा है, राजस्थान की जो गरिमा है वो सबसे बड़ी गरिमा है कि एक दूसरे को जो मान सम्मान देना, किसी से लेना नहीं बल्कि देने की जो भाव है। आज सब जने लेने की बातें करते हैं, यहाँ पे राजस्थान में देने की बात कर रहे हैं और आपस में मिलान है। हम मैं बीकानेर वाला से हूँ, हम एक सौ तीस मेंबरों का परिवार है, हम सब मिलके एक साथ हैं, मतलब कोई अलग नहीं है आज की तारीख में। और हमें बल्कि ये पूरा देश लगता है कि हम एक दूसरे के पूरा क्या कॉम्प्लीमेंट्स हैं।
Lions Club Delhi Veg is the only organization in the world, सारी दुनिया में एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो apart from doing social service, apart from doing very very good things for the poorest of the poor, they are also promoting vegetarianism. वो शाकाहारी बनाने की लोगों को कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने ये ऑर्गेनाइज किया और गवर्नर साहब को बुलाया और उन्होंने आशीर्वाद दिया और उस अवार्ड को जो लोगों को दिया उनके लिए ये दिमाग के अंदर एक बहुत बड़ी बात हो गई। हालांकि इस अवार्ड का महत्व पहले भी था, लेकिन उसका और चार चांद लगे उस अवार्ड को।